Hello student, conceptandslutions में आपका वेलकम है। आइए इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। क्वेश्चन है, find the values of k for each of quadratic equation so that they have two equal roots. कहता है कि यह जो quadratic equation गिवन है इसके ऑलरेडी कंडीशन दिया हुआ है कि टू इक्वल रूट्स हैं, तो के का वैल्यू निकालिए। ठीक है, तो इसके प्रीवियस वीडियो में बता दूं कि आपको बता दिया गया है कि कौन सा कंडीशन पे इक्वल रूट्स होता है। तो आइए सोल्व करते हैं क्वेश्चन को। गिवन है फर्स्ट में इक्वेशन क्या दिया हुआ है, two x square k x plus three equal to zero. Equation लिख लिए। चलिए बताइए, यहाँ पर आपको बताओ कि ए का वैल्यू कितना होगा टू, बी का वैल्यू कितना होगा के, और सी का वैल्यू कितना होगा थ्री। तो ए बी सी आपको मालूम हो गया। अब आपको पता है कंडीशन क्या है, इक्वल रूट्स का कंडीशन क्या होता है, since two equal roots then discriminant का वैल्यू क्या होगा, डिस्क्रिमिनेंट डी का वैल्यू क्या हो जाएगा जीरो। जब डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू जीरो होता है तो टू इक्वल रूट्स मिलते हैं। तो ये कंडीशन के अनुसार रख दिए। अब ये पता है आपको डी इक्वल टू जीरो है और डी का फार्मूला आपको पता है कि डी क्या होता है, डी होता है b square minus four a c equal to zero. ऐसे करेंगे। चलिए बी का वैल्यू आपको पता है, बी का वैल्यू कितना है के, तो के का स्क्वायर करेंगे माइनस फोर ए, ए का वैल्यू कितना है, ए का वैल्यू टू इंटू सी का वैल्यू कितना है थ्री इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो यहाँ से मिल गया के स्क्वायर माइनस कितना हो गया twenty four equal to zero. अब हमें यहाँ क्या करना है, के स्क्वायर माइनस ए नंबर को इस साइड में भेज देंगे तो कितना होगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। और इस तरह के का वैल्यू कितना हो गया, जब ये स्क्वायर है तो रूट इधर आएगा तो प्लस माइनस रूट हो जाएगा, दो वैल्यू मिलेगा ट्वेंटी फोर, क्योंकि प्लस को भी स्क्वायर करेंगे तो ये ट्वेंटी फोर आएगा, माइनस को भी स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फोर आएगा, तो दो वैल्यू आ गया। डैट इज आपको के का वैल्यू यहाँ से बोल सकते हैं, ट्वेंटी फोर को फैक्टर करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा plus minus two root six a, तो ए आपका आंसर हो गया। ठीक है, चलिए सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए। सेकेंड क्वेश्चन क्या है, k x bracket n minus two plus six equal to zero.
तो फ्रेंड इसको पहले सिंपल में कर देंगे, सिंपल फॉर्म का तो के एक्स है तो इसको के एक्स और एक्स में इंटू कर देंगे तो कितना हो जाएगा के एक्स स्क्वायर। फिर इसके साथ ये इंटू करेंगे इस दोनों को तो क्या हो जाएगा माइनस टू के एक्स, ठीक है, plus six equal to zero, ठीक है। देखिए सबसे पहले सिंपल है quadratic equation बन गया। अब बताइए वी हैव यहाँ पे ए बी सी का वैल्यू क्या हो गया, we have A equal to, देखिए ए इक्वल टू क्या हो गया के, बी इक्वल टू क्या हो गया ये देखिए माइनस टू के, माइनस टू के और सी इक्वल टू कितना हो गया सिक्स। चलिए तो फिर कंडीशन पे लगते हैं, सिंस क्या है इसमें भी आपका ये रूट्स इक्वल है तो सिंस लिखेंगे d equal to zero, d equal to zero हो गया। चलिए इसके डी का वैल्यू दे देंगे, डी इक्वल टू क्या होता है b square minus four a c equal to zero, that is a b का वैल्यू आपके पास कितना है माइनस टू के, माइनस टू का का square minus four into a का वैल्यू के और सी का वैल्यू कितना है सिक्स इक्वल टू जीरो। चलिए बढ़ाइए कितना हो जाएगा, माइनस को स्क्वायर करेंगे तो प्लस में आएगा और टू का स्क्वायर करेंगे तो कितना फोर, और के का स्क्वायर करेंगे तो के स्क्वायर, तो फोर के स्क्वायर हो गया, माइनस देखिए कितना हो जाएगा twenty four k equal to zero, ठीक है। चलिए एक्सटेंड करते हैं इसको तो कितना हो जाएगा, यहाँ से आप फोर के कॉमन भी कर सकते हो तो फोर के कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पे k minus six equal to zero हो गया। चलिए तो यहाँ से दो का वैल्यू आएगा, या तो फोर के का वैल्यू जीरो होगा तो four k equal to zero that is k equal to zero by four equal to zero, तो यहाँ से के का वैल्यू जीरो एक आया और एक और क्या हो गया देखिए यहाँ पे k minus six equal to zero that is k equal to six. तो ये दोनों में से के का वैल्यू कौन होगा, के का वैल्यू जीरो होगा कि के बोलो कि सिक्स होगा। तो देखिए कि अगर के का वैल्यू अगर जीरो करते हैं तो ये मेरा एक्स स्क्वायर का टर्म क्या जीरो हो जाएगा, तो ये मेरा quadratic equation नहीं बन पाएगा। तो यहाँ से बोल सकते हैं हेंस के का वैल्यू कितना हो जाएगा सिक्स। तो के के सिक्स वैल्यू के लिए या इसका जो रूट्स होंगे वो इक्वल होंगे। तो आई होप एक क्वेश्चन को समझ गए होंगे। इसी को, इसी को, इसी बेस पे क्वेश्चन पे बहुत सारा बनाने का कोशिश करेंगे। और प्लीज़ अच्छा लगा होगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। आपका लाइक और सब्सक्राइब हमें सपोर्ट मिलती है। Thank you.